नमस्कार दोस्तों, मैं Manish Singh sharefreak.in से। आज हम लोग banknifty के इंटरनल डेवलपमेंट के बारे में डिस्कस करेंगे और ये समझेंगे कि आज banknifty में आज क्या हुआ और मंडे को क्या हो सकता है। तो आज 2 जून 2021 banknifty में आज एक रेंज में ट्रेड किया। आप देख सकते हो ये कैंडल, ये white candle is a bullish candle and ये कैंडल आपको ये एक black candle which is a bearish candle, इस ब्लैक कैंडल के बीच में एक वाइट कैंडल बना है जैसे यहाँ बना था। तो इस वक्त जब ये बना था तो मैंने बोला था कि ये बुलिश रिवर्सल हरामी पैटर्न है, तो एक स्पाइक आया। सो यहाँ भी एक बुलिश रिवर्सल हरामी पैटर्न बना है और सेम लेवल पे बना है। तो as per the candle pattern यहाँ से एक रिवर्सल आना चाहिए, बट हमें बहुत सारी चीज़ों को देखना है, डेटा को भी देखना है। तो उससे डेटा में जाने के पहले हम लोग Intraday Chart को देखते हैं कि इंट्राडे में एग्जैक्टली क्या हुआ फ्राइडे को। और फिर 35,272 के नीचे जब ट्रेड करने लगा तो कंटिन्यूअस नीचे गिरा, जो कि मैंने बोला था इसके नीचे आप अगर आए तो आप लॉन्ग का ट्रेड एग्जिट कर जाएं। तो कंटिन्यूअस नीचे ट्रेड कर रहा है और 34,916 को रिटेस्ट कर कर बार बार नीचे आ रहा है। तो ये लेवल जो है 34,916 जो है ये हमारे लिए बहुत अहम लेवल बनकर आएगा आगे के लिए। जब तक इसके ऊपर हम होल्ड नहीं करते हैं तब तक हमारा ये जो ट्रेंड है ये ब्रेक नहीं होगा। इसके ऊपर जैसे, क्योंकि ये जो है lower top and lower bottom बनाता जा रहा है, this is a pattern, lower top and lower bottom. To break this pattern एक हायर टॉप बनाना पड़ेगा, जो एक ये टॉप है इसके ऊपर क्लोजिंग देना पड़ेगा और बॉटम जो भी है फिर वापस जब आएगा तो इस बॉटम को होल्ड करना पड़ेगा, इस बॉटम को तोड़ना नहीं पड़ेगा, तब जाकर एक रिवर्सल आएगा, राइट। सो इंट्राडे में आप ज़रूर ध्यान दें कि अगर banknifty के ऊपर चला भी जाता है और वापस नीचे आ जाता है और इसी रेंज में ट्रेंड करता है, that means it is Bank Nifty is consolidating. अगर इस 34,637 के नीचे आने लगता है तो फिर से ये lower top and lower bottom pattern को रीगेन कर लेगा। तो जब तक इस पैटर्न को ब्रेक करने के लिए आपको ध्यान देना है कि 34,916 के ऊपर ये क्लोजिंग दे। तो जैसे अगर क्लोजिंग देता है तो इसका 34,900 के नीचे का आपको एसएल लगाकर ऊपर का एक पोजीशन बना सकते हैं जो 35,272 तक का आपको ले जा सकता है। उससे पहले अगर कोई भी पोजीशन बनाने के पहले आपको ज़रूर डेटा में देख लेना चाहिए कि डेटा में क्या हो रहा है। तो डेटा में हम लोग देखते हैं, चूँकि थर्सडे को हमने डेटा रीड नहीं किया था क्योंकि मैंने बोला था कि थर्सडे को डेटा उतना डेवलप नहीं हुआ था, तो फ्राइडे को करेंगे। सो आज देखते हैं। तो banknifty ने फ्राइडे को हाई बनाया था 34,989 का, मीन्स ऑलमोस्ट 900 के पास, और उसके पहले थर्सडे को भी 900 के पास बनाकर वापस आया था। तो 900 हमारा अहम लेवल बन जाता है, राइट। और नीचे है 34,637। तो banknifty का नीचे का सबसे अहम लेवल है जो banknifty को होल्ड करके रखेगा वो है 34,600, और ऊपर का लेवल है जो banknifty को ऊपर नहीं जाने देगा, जो रेजिस्टेंस के लिए काम करेगा, वो है 34,900। सो ये एक आपको क्लियर रेंज है, ठीक है। तो अब हम लोग डेटा में देखते हैं कि एग्जैक्टली क्या हुआ फ्राइडे को जो banknifty उस लेवल को क्रॉस नहीं किया। तो हम लोग 34,900 को देखते हैं। 34,900 पे 15,000 ट्रेड्स ओपन है, अभी भी डेटा बहुत ज़्यादा नहीं है, और पुट साइड में 8,000 है। 34,800 पे 23,000 ट्रेड्स ओपन है पुट साइड में, और कॉल साइड में 23,000। 34,700 पे 21,000 पुट साइड में ट्रेड्स ओपन है और 12,000 ओपन है आपको कॉल साइड में। सो 34,800 पे 25 है यहाँ पे और यहाँ पर है 23। बट फ्राइडे को एडिशन जो हुआ है कॉल साइड में सिर्फ 9,000 का हुआ है और पुट साइड में 14,000 का हुआ है, इसलिए banknifty 34,800 के ऊपर क्लोजिंग देने में सक्षम हुआ है, इसीलिए banknifty 34,800 के ऊपर क्लोजिंग दे पाया। तो ये जो एडिशन हुआ है, इस पुट एडिशन ने banknifty को होल्ड करा दिया 34,800। बट 34,900 के ऊपर नहीं जाने का मतलब क्या था, यहाँ पर डेटा पुट साइड में उतना बनकर नहीं आया था। और सेम वे टेक्निकल चार्ट में भी बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है 34,916। तो डेटा में आपको क्लियर दिख रहा है कि 34,900 banknifty डिफेंड नहीं कर पाया due to the lack of put writing, ठीक है। आगे देखेंगे 34,600 पे, 34,600 पे 13,000 पुट साइड में है और 2,000 कॉल साइड में, और उसके ऊपर 34,500 पे कॉल साइड में 2,000 ट्रेड्स ओपन है और पुट साइड में 33,000 है, ठीक है। बट यहाँ थोड़ा कुछ अनवाइंडिंग भी हुआ है, कुछ लोग निकले भी हैं। तो अभी क्या है कि banknifty का रेंज जो है 34,900 से 34,800 के बीच में अभी आज के डेटा के अनुसार हमें दिख रहा है। उससे नीचे गया तो 34,700, हर 100 पॉइंट्स पे एक लेवल बनकर आ रहा है। So 34,900 is most important level for the breakout for next up move. उसके बाद जो है वही सेम हम लोग आ जाएंगे कौन से लेवल पे, 35,300 पे। आपको याद होगा 35,300 कितनी बार banknifty ने बहुत ट्राई करने के बाद banknifty ऊपर गया था बट वापस गिर गया, राइट। सो आपका इंपॉर्टेंट लेवल जो है डेटा के अनुसार भी 34,900 है और चार्ट के अनुसार भी 34,900 है। नीचे में चार्ट के अनुसार 34,544 बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, क्योंकि यहाँ पे banknifty Many times, more than 10 times, 13 times bank Nifty defend किया है। सो ये लेवल भी बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। यहाँ से जो कैंडल पैटर्न बना है उस कैंडल पैटर्न के अनुसार ये बुलिश हरामी रिवर्सल पैटर्न जो यहाँ भी बना था और यहाँ से फिर वो वापस ऊपर गया। अगर ये वापस यहाँ से ऊपर जाता है तो हमारा सबसे इम्पॉर्टेंट और अहम ब्रेकआउट लेवल हो जाएगा 34,810। बट उसके पहले एक और लेवल आता है 34,300 का, सो जो आपको इम्पॉर्टेंट लेवल है। डायरेक्टली हम ये कह सकते हैं कि 34,300 के ऊपर जब banknifty होल्ड करेगा, ऊपर के अपसाइड के मूव के बारे में हम सोच सकते हैं। और एक चीज़ और मैंने बोला था कि इस लेवल में जितना टाइम banknifty बिताएगा उतना टारगेट ऊपर बढ़ता चला जाएगा। क्यों? क्योंकि ये असेंडिंग ट्रेंड लाइन है। अभी और टाइम लगाएगा यहाँ पे तो ये ट्रेंड लाइन और 38,500 की तरफ चला जाएगा। तो ना नीचे गिर रहा है ना ऊपर जा रहा है, तो ये रेंज में फंसा हुआ है 34,900 से 35,900 के बीच में, 1000 पॉइंट के बीच में banknifty फंसा हुआ है। ठीक है, तो आपको हर एक लेवल को देखना है, आपको हर एक लेवल को देखकर ट्रेड करना है और उसके अनुसार डेटा को भी चेक करते रहना है कि हमारे डेटा में क्या डेवलपमेंट हो रहा है। 34,800 पे अगर कल के दिन मंडे को यहाँ पर ज़्यादा एडिशन हो जाता है कॉल साइड में और पुट साइड में कुछ खास नहीं होता, और तो ये 34,800 भी टूट जाएगा। ठीक है, भले वो कैंडल ग्रीन हो रेड हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो ट्रैप हो जाएंगे, बुल्स ट्रैप हो जाएंगे। ठीक है, तो इस चीज़ को ध्यान देना है। तो 34,900 के ऊपर हम नहीं टिकेंगे जब तक डेटा में पुट साइड में कॉल साइड से ज़्यादा राइटिंग नहीं हो या ज़्यादा यहाँ पर नंबर्स नहीं दिखे। तो आपको 34,900 के पास अगर नहीं आता है नंबर ज़्यादा, यहाँ पर राइटिंग नहीं दिखता है, तो यहाँ पर ज़रूर आप शॉर्ट करें या 34,900 का पुट बाय कर कर आप नीचे का प्रॉफिट बना सकते हैं। और नीचे में अभी 34,800 है, 34,700, ये दो अहम लेवल है, तो इनके बीच में आता है तो फिर आप कॉल बाय कर सकते हैं with the stop loss below 34,700 और 650। तो ऐसा एक ट्रेड आप रेंज बाउंड कर सकते हैं, आपको दोनों साइड का ट्रेड मिलेगा। जैसे ही मार्केट में लेवल्स मीट करता है अपनी स्ट्रेटजी को चेंज करें, क्योंकि मार्केट अभी रेंज बाउंड है, आपको दोनों साइड का ट्रेड मिलने का चांसेस है। चलिए अब Line chart में जाकर देख लेते हैं, Line chart में एग्जैक्टली क्या हमें बनकर आ रहा है। ये Line chart में double bottom pattern, breakout, then breakout fail, because इस लेवल, ये जो लेवल था ये इंपॉर्टेंट लेवल था और ये लेवल 34,870 का है। तो 34,870 के नीचे जब तक ये क्लोजिंग दे रहा है banknifty ऊपर का ऊपर का मूवमेंट नहीं होगा। क्योंकि candlestick पैटर्न में बुलिश हरामी रिवर्सल पैटर्न बना है, तो हो सकता है कि इसके ऊपर हम खुले और कंसोलिडेट करें बहुत देर तक, तो भी 34,916 लेवल जो candlestick पैटर्न में था हमारा, वो इंपॉर्टेंट लेवल बनता है, और डेटा में 34,900 है, तो दोनों लेवल 900 पे सबसे इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो 900 के ऊपर क्लोजिंग दे देगा banknifty, तो आगे का लेवल बनकर आएगा 35,275 से लेकर 35,300 के बीच में, जो जिसको मैंने नो ट्रेड जोन बना के रखा है। ये 25 पॉइंट्स का जो रेंज है, ये नो ट्रेड जोन रखा है। फिर यहाँ पर हम एग्जिट हो जाएंगे अगर हमने बाई किया है, और इसके ऊपर होल्ड करने का वेट करेंगे, इसके ऊपर होल्ड करता है तो फिर नया पोजीशन लेंगे हम, और नया पोजीशन कहाँ तक लेंगे, 35,810 का, ये जो यहाँ जो रिसेंट रैली का सबसे हाई पॉइंट है 35,810। तो लेवल को याद रखिए बस। जैसे यहाँ पर 34,900 पे आपने पुट बाई किया तो नीचे आया, फिर आप इधर में 34,700 या 800 के पास जैसे एक लेवल पे reversal candle, hourly candle green या 30 minute candle green, hourly candle green अगर बन जाता है तो यहाँ से फिर कॉल बाई किया ऊपर में, और किसी न किसी दिन तो ये ब्रेक करेगा या ऊपर या नीचे, तो एक दिन तो स्टॉप लॉस हिट करेगा, लेकिन 5 दिन आपको ट्रेड बन जाएगा। So that is the best way of doing in the range bound market. Trend is your friend, trend is a range bound, so trade both side. So line chart में भी सेम वैसे ही है, यहाँ से मुड़ने की कोशिश कर रहा है, यहाँ से अगर मुड़ता है तो 34,900 के ऊपर होल्ड करेगा, उसके बाद नेक्स्ट लेवल 35,300, उसके बाद नेक्स्ट लेवल आपको candlestick चार्ट में हमने जो बताया 35,810 जो ऊपर का लेवल है। सो ये लेवल्स को याद रखिए, डेटा को देखते रहिए, कितना भी आपको दिन में तेजी दिखे, रैली दिखे, उस पर कैंडल दिखे, चार्ट दिखे, विश्वास मत कीजिए, डेटा को रीड कीजिए। हो सकता है 34,950 चला जाए और यहाँ पर डेटा में कॉल साइड में ज़्यादा हो और पुट साइड में चेंजेस ना हो, उसके बाद फिर वो नीचे लेकर सबको लेकर नीचे आ जाएगा जो बुलिश है। प्लीज़ ध्यान रखें इस चीज़ को, ठीक है। I hope I am very much clear with the data and I have also explained the line chart levels, and along with that I have also explained the candlestick pattern in the daily chart and this intraday also. Okay, so if you have any doubt, please WhatsApp me. My WhatsApp number is in description. Also, please like, share and subscribe my channel. Thank you.